तो कैसे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो आज एक नई रेसिपी हमारी मम्मी लेके आई है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटाकेदार, बहुत बढ़िया है। तो रोटी को एक अलग बर्तन आपको दिखाने के दिखा रहे हैं। उसके बाद जो स्प्रिंग रोल बनते हैं, वैसे इस रोटी को रोल कर लिया गया है। उस प्रकार रोटी को रोल करके फिर इसको कैंची के द्वारा ऐसे कुछ देख सकते हैं, कैंची की मदद से कुछ इस प्रकार एकदम पतला पतला और अच्छे से जैसे प्याज की झिल्लियाँ बनती है वैसे कुछ इस प्रकार की तो पतला पतला काट लेना है। और ऐसे ऐसे प्याज से कट ऐसे कट रहा है ये। आपसे तो कटर या फिर और किसी चीज़ से भी इसको काट सकते हैं, हमने कैंची की वजह से काटा है। तो देख सकते हैं कैंची की वजह से कट गया है और ये तीन चार रोटी बनी है। आपके घर में जो रोटी बासी बच जाती है उससे ही रेसिपी बना के आप अपनी रोटी बचा सकते हैं और बहुत टेस्टी लगता है खाने में, रोटियों को फेंकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये कुछ इस प्रकार पतले पतले कट गए हैं। अब इसमें जो वेजिटेबल्स डलेंगी उनको काट लिया जाएगा कुछ इस प्रकार। अनियंस काट लिए गए हैं, उसके बाद एक और अनियन का छोटा सा पीस काट लिया जाएगा, फिर उसके बाद टमाटो कटेंगे। टमाटर काटने के बाद अच्छे से टमाटर कट गया। मिर्ची हमारी पहले से ही कटी हुई थी, देख सकते हैं, एक से दो मिर्ची ले सकते हैं आप। आप अपने स्वाद अनुसार इसे तीखा कर सकते हैं। हमने तो मीडियम रखा है क्योंकि ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं होता घर में। तो, तो ये देख सकते हैं कि तेल को रख लिया तेल को गर्म होने के लिए, फिर इसके अंदर आ, थोड़ा सा गर्म हो रहा है तेल, फिर इसमें जीरा डाला है आधा चम्मच। आधा चम्मच जीरा भुन जाने के बाद फिर उसके बाद इसमें कलौंजी के बाद जीरा डाला एंड फिर देख सकते हैं अच्छे से भुन गया। उसके बाद इसमें हमारी वेजिटेबल्स डलेगी। पहले तड़के के लिए इसमें इसमें मिर्ची गई, फिर उसके बाद इसके अंदर अनियन ऐड होंगे और अनियन ऐड होने के बाद फिर इसके बाद थोड़ी देर के बाद ये जब अच्छे से ब्राउन थोड़ा सा हो जाए प्याज तभी तो फ्लेवर आता है गाइस। तो ब्राउन होने के बाद इसमें टमाटो डल गए। टमाटर डालने के बाद आ, इसके ऊपर कड़ी पत्ता डाले। कड़ी पत्ता डालने से बहुत अच्छा टेस्ट एंड फ्लेवर आता है और एक खुशबू भी बहुत अच्छी सी आती है। आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप धनिया भी डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें हल्दी डाला थोड़ा सा, लाल मिर्च आ, आप चाहे तो लाल मिर्च नहीं भी डाल सकते अगर आपके घर में तीखा पसंद नहीं है, बाकी तो नमक स्वाद अनुसार। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद अच्छे से जब अच्छे से फ्राई हो जाए और अच्छे से मिक्स हो, फिर इसके बाद हमारे जो रोटी काट काटा था हमने और ये डिज़ाइन बनाया था उसको अच्छे से रख लेना है कुछ इस प्रकार और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना है मसालों के साथ। बहुत ही टेस्टी और चटपटी और बहुत ही बढ़िया है। आप तो मोमो चाउमीन खाना एक तरह से भूल ही जाओगे क्योंकि ये बहुत अच्छी रेसिपी है और बची हुई रोटी की बनी है तो रोटी भी वेस्ट नहीं होगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा मिलेगा। उसके बाद ये मोमोज़ की चटनी ऊपर से ऐड करी है, आप चाहे तो और भी कोई चटनी डाल के ऐड बना सकते हैं। इस सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है और देख सकते हैं एक बहुत अच्छा कलर, टेक्सचर और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। एक अलग बर्तन में अब निकाल के दिखाएंगे। ये देख सकते हैं बन के तैयार हो चुका है। इसको हम अपनी प्लेट में निकाल के दिखाते हैं।
गर्म हो रखा है बहुत अभी तो। हाँ तो ये थोड़ा कपड़े से पकड़ के फिर इसमें देख सकते हैं प्लेट में निकालेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत टेस्टी लग रहा है देखने में। यकीन करेंगे दोस्तों, ये बची हुई रोटी का बना हुआ है मतलब बहुत अच्छा लग रहा है, जैसे लग रहा है कहीं किसी रेस्टोरेंट पे बना हुआ हो, बहुत टेस्टी। अब इसको एक फोक की वजह फोक की वजह से खाएँगे। तो हमारी रेसिपी बन के तैयार है, आप चाहे तो घर पे बना के ट्राई करें और like subscribe to Beena Poddar. Thank.